आज की वीडियो में बात करेंगे horn के साथ relay कैसे अटैच करें। तो इससे पहले मैंने एक video बनाया जिसमें मैंने फॉग लाइट के साथ relay अटैच किया था। अगर आपने वो video नहीं देखा तो आप देख सकते हैं। सेम वही चीज़ है जो फॉग लाइट के साथ किया जाता है, लेकिन आज वाली video में मैं horn के साथ relay अटैच करूँगा और आपको बताऊँगा कि आप कैसे बहुत सिंपली, बहुत आसानी से खुद से ही relay अटैच कर सकते हैं और relay लगाने के क्या एडवांटेजेस होते हैं ये भी सारे मैं आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन उससे पहले आज की video में आपको इतना ज़रूर मैं इंश्योर करता हूँ कि ये video आप पूरी देखेंगे तो आपको खुद से ही relay कैसे अटैच करते हैं, चाहे वो फॉग लैंप में हो, चाहे वो horn में हो, चाहे आफ्टर मार्केट कुछ भी आप लगाते हैं जिनमें relay की ज़रूरत होती है, उनमें आप relay कैसे आसानी से और ख़ुद से ही अटैच कर पाएँ, ये सब मैं आपको बता दूंगा। आप इन relay को, चाहे आपकी scooty हो जिसमें सिंगल horn आता है या फिर बाइक जिसमें कंपनी फिटेड डबल horn आते हैं, उसके साथ भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही कार में अगर सिंगल horn आ रहा है और आपको आफ्टर मार्केट horn उसमें इंस्टॉल करवाने हैं, आप बड़े horn इंस्टॉल करा रहे हैं, चाहे किसी भी साइज़ का horn इंस्टॉल करा रहे हैं, लेकिन एक से ज़्यादा अगर horn इंस्टॉल करें तो उसमें आप relay ज़रूर लगाइए। मैंने भी इसमें relay लगाई है, आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इसको बिल्कुल टेप से कवर किया ताकि वो थोड़ा प्रोटेक्टेड रहे। इस वजह से मेन काम relay का क्या होता है, मेन काम ये होता है कि जो आपकी इलेक्ट्रिकल वायरिंग है कार, बाइक या scooty की, जिसमें भी आप एक्स्ट्रा एक्सेसरी अटैच कर रहे हैं, तो उस वायरिंग को प्रोटेक्ट करना होता है। क्योंकि जो कंपनी से स्टॉक वायरिंग होती है वो स्टॉक horn या स्टॉक एक्सेसरी जो भी उसमें एड ऑन होता है उसके लिए होती है। अगर आप कुछ भी एक्स्ट्रा चीज़ें उसमें लगाएं तो उसमें वायरिंग पर पड़ने वाले लोड को बचाने के लिए और वायरिंग को बचाने के लिए, साथ ही स्विचेस को बचाने के लिए relay का यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप बिना relay के कुछ भी हैवी चीज़ यूज़ करते हैं तो उसके बहुत से चांसेस हैं कि वो आपकी वायरिंग या फिर जो आपके स्विच है कार, बाइक या scooty जिसमें भी आप उसको यूज़ करें, उसको डैमेज करने के चांसेस होते हैं। साथ ही वायरिंग पे लोड पड़ेगा तो वायरिंग के डैमेज होने के चांसेस रहते हैं। तो इन सब डैमेजेस से बचाने के लिए relay का यूज़ किया जाता है। तो अब बात कर लेते हैं relay काम कैसे करता है। देखिए बहुत ज़्यादा सिंपल है, बहुत ज़्यादा आसानी से आप इसको खुद से यूज़ कर सकते हैं। बस थोड़ा बहुत समझना होता है फोर पिन relay कैसे काम करती है, उससे ज़्यादा पिन्स की relay कैसे काम करती है। जैसे लाइट्स की relay होती है, हेडलाइट्स की relay होती है, उनमें ज़्यादा पिन्स होती हैं। जो horn relay होती है सिंपल फोर पिन आती है, थ्री पिन भी आती है, अलग अलग टाइप की relay आती है। तो इसमें देखिए आप वायर देख पा रहे होंगे, वायर्स में थिम्बल कनेक्टेड है। तो ये वायर तो मेरे को खुद ही मिल गई थी मार्केट में, मैंने horn लिए थे उसके साथ मिल गई थी, लेकिन आप खुद से आप पे वायर नहीं है तो आप एक्स्ट्रा वायर को किसी भी वायर को यूज़ करके इस तरह से अटैच कर सकते हैं। इनमें क्या करना होता है, आपको दो वायरों को एक साथ अटैच करना होता है और सिंपली दो वायरों को अलग से छोड़ देना होता है, जिनमें नेगेटिव का और एक कनेक्शन आएगा बैटरी से, मतलब डायरेक्ट ट्वेल्व वोल्ट का आएगा। और जो ये दो लगेंगे आपस में horn, जो भी दो horn लगेंगे उन दोनों को एक दूसरे से जो ये वायरें हैं वो दो horn को आपस में कनेक्ट करेंगी कुछ इस तरीके से। देखिए आप मेरे हाथ में horn देख रहे होंगे, ये सिर्फ मैं आपको एग्जाम्पल के लिए यूज़ कर रहा हूँ, मतलब कि मैं अभी जो relay इसके साथ करूँगा, अदरवाइज़ मैं सजेस्ट नहीं करता हूँ कि आप ज़्यादा बड़े horn लगाएं, वो भी छोटी गाड़ी में, खासकर scooty में जितना हो सके ना ही लगाएं। scooty का जो horn आता है उसके लिए काफ़ी होता है। हाँ, कार में आप अगर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन लेकिन वो भी एक लिमिट तक, खाली नॉइज़ पॉल्यूशन ना ही करें तो बेटर। तो मैं आपको scooty में बता रहा हूँ ये चीज़ सिंपल है, कार में, scooty में, बाइक में, किसी में भी आप करें, कनेक्शन सिंपल ही होता है। तो यहाँ पर मैं निकाल लेता हूँ दोनों, ये इसमें horn में स्टॉक वायरिंग लगी हुई है। तो आप इसमें थिम्बल टूट गया था तो इसमें माइंड मत कीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं होती, मैंने इसको कार का बाद में थिम्बल लगा लूँगा।
तो यहाँ पर ये मैंने इसके दोनों कनेक्शन निकाले। अब इन दोनों जो कनेक्शन हमने निकाले हैं तो जो स्टॉक horn के स्विच से आ रहे थे उनको कर लेना है एटी फाइव और एटी सिक्स में कनेक्ट। आप देख रहे हो यहाँ पर थिम्बल ऑलरेडी टूटा हुआ है, ये मैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए कर रहा हूँ, लेकिन आप जब भी यूज़ करें प्रॉपर थिम्बल के साथ ही इसको यूज़ करें और प्रॉपरली इसमें इंसुलेशन के लिए टेप का यूज़ करें, ऐसे डायरेक्ट यूज़ ना करें। इसके बाद आपको क्या करना है, ये हो गए एटी फाइव और एटी सिक्स, हाँ जो डायरेक्ट आ रहे थे कहाँ से, जो स्विच से स्टॉक, हाँ स्टॉक वायरिंग से। अब क्या करना है, बैटरी यहाँ पर ओपन कर लूँगा मैं, यहाँ पर मैं बैटरी को ओपन कर लेता हूँ उसमें कनेक्शन देने के लिए। यहाँ पर जो इसका कवर होता है ये हटाकर यहाँ पर अब हमें क्या करना है, एक जो हमें ज़रूरत पड़ेगी, जो मैंने आपको बोला था कि इसको हमें बारह वोल्ट से डायरेक्ट सप्लाई भी देनी होती है इस पर relay पर, ठीक है, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। अब क्या करना है, जो वायरिंग थी ये वायरिंग एक दूसरे से कनेक्टेड होती है। एक साइड आप देख रहे होंगे एक थिम्बल में डबल वायर कनेक्टेड है दोनों साइड से। वो क्या करेंगी, जो एक साइड है वायरिंग की वो जाएगी एक horn पे और जो दूसरी साइड है वो जाएगी दूसरा horn जो हम इसके साथ कनेक्ट कर रहे हैं उसमें। सिंपल सी वायरिंग है, बहुत सिंपल सी, आप खुद से इसको आसानी से याद कर सकते हैं। एक बार याद हो गई तो आपके लिए बिल्कुल आसानी, इतना आसान हो जाएगा ना कि आपको लगेगा बहुत ज़्यादा ईजी, ऐसा कुछ है नहीं इसमें। तो अब ये जो दूसरी वाली, जो दूसरे थिम्बल है, जो दूसरा horn यूज़ करे थे उसमें अब बच गए हम पे यहाँ पर दो वायर। तो एक वायर इनमें जाएगी जो बॉडी से हम ग्राउंड दे सकते हैं गाड़ी की, जिस गाड़ी पर भी हम यूज़ कर रहे हैं उसमें, और जो दूसरी वाली वायर है वो जाएगी 87 में relay के। ठीक हो गया, यहाँ तक समझ में आ रहा होगा वो आपके। अब मैं क्या करूँगा, जो इसमें आप कोई सी भी देखिए, इसमें एक चीज़ मैं आपको पहले बता दूँ, प्लस माइनस वाला कोई सीन नहीं होता, आप इसमें किसी भी को भी ग्राउंड दे सकते हैं, यानी कि अर्थिंग दे सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ब्लैक और रेड वाला है तो ब्लैक को यहाँ पर मैं ग्राउंड दे दूँगा, एक अच्छा सा लगता है क्योंकि यहाँ पर कलर है। अगर वाइट वाइट भी होते ना तब भी कोई दिक्कत नहीं थी, किसी को भी आप यहाँ पर गाड़ी की बॉडी से ग्राउंड दे सकते थे। तो यहाँ पर हो गया, इसको बॉडी से ग्राउंड दे देते हैं, उसको टाइट कर लेते हैं, नहीं तो स्पार्किंग करेगा। ठीक है, इतना हो गया। अब इसके बाद क्या करना है, ये यहाँ पर टाइट हो गया। अब जो यहाँ पर इसमें जो दूसरा वाला वायर है इसको क्या करना है, इस वायर को कनेक्ट करना है जो relay में 87 वाला है उस वाले से। तो यहाँ पर थिम्बल्स नहीं है, इस वजह से मैं इनको आपको सिर्फ दिखाने के लिए कर रहा हूँ। आप यूज़ जब भी करें इसको थिम्बल्स के साथ ही यूज़ करें। तो ये जाएगा यहाँ पर relay में 87 में। कई relay में अगर किसी किसी relay में पाँच पॉइंट भी होते हैं ना, five pin, five pin relay भी अगर आपको मिलती है एटी सेवन ए और एटी सेवन, तो उसमें कंफ्यूज मत होना, वो दोनों का काम सेम ही है। ए, ये दो horn को काम कर सकती है यहाँ पर। तो यहाँ पर एटी सेवन और एटी सेवन ए लिखा होगा। तो ये जो एक वायर जो रह गई horn वाली, ये जाएगी relay में। अब जो एक वायर इसमें एक पॉइंट एक पिन और बची है वो जाएगी थर्टी में। तो इसको डायरेक्ट किससे, जो बैटरी है गाड़ी की उससे थर्टी जो नंबर की जो पिन है वहाँ पर ये कनेक्ट हो जाएगी। बहुत आसान है, यहाँ तक I hope आपके समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ तक समझ में आ गया ना। तो फिर horn relay लगाना या फॉग लैंप में relay लगाना है तो आपके बाएं हाथ का खेल है। इतना ईजी है, इतना ईजी, बस लगता है थोड़ा बहुत, लेकिन है बहुत ईजी। अब ये इसको हम कर लेंगे, जो लास्ट वाला जो पिन रह गई इसको 12 वोल्ट के साथ यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा। तो ये पूरा जितना भी है वायरिंग कंप्लीट हो गई है, देख रहे होंगे आप। इसमें 85, 86, 87 और 30, बहुत आसान है, बहुत इजी है, ठीक है। यहाँ तक हो गया। अगर इसकी आपको वायरिंग डायग्राम देखनी है तो दूसरा वाला Video मैंने इसमें ऑलरेडी बनाया हुआ है, उसमें प्रॉपर मैंने डायग्राम के साथ समझाया हुआ है, इसीलिए मैं उसको रिपीट भी नहीं किया। तो आप देख सकते हैं, मैं उसका लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स। तो यहाँ तक हो गया। अब करते हैं इसको टेस्ट। देखा आपने, ये प्रॉपरली यहाँ पर काम कर रहा है, दोनों horn यहाँ पे बज रहे हैं। वैसे कहीं आपने कई बार नोटिस करा होगा ना, बहुत से लोग इस तरीके के horn लगाते हैं, एक ऐसा वाला लगा देते हैं, एक ट्रम्पेट लगा लेते हैं, उसकी एक आवाज़ एक यूनिक आवाज़ होती है। बट मैं तो आपको इसमें से कुछ भी सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ कि आप कोई भी बड़े horn लगाएं, खासकर scooty में लगाएं, क्योंकि देखिए बैटरी को तो आपकी कहीं ना कहीं वो इफेक्ट कर ही रहे हैं। छोटी बैटरी होती है उन पर इतना लोड ना ही डालें तो बेटर है। और वैसे भी इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता छोटी गाड़ी में, कारों में चल जाता है। फिर भी चलिए बाकी आपकी मर्ज़ी, मेरे को उसमें कुछ नहीं है क्योंकि शौक बड़ी चीज़ है। लेकिन आपको एक चीज़ बताता हूँ, आपकी scooty है ना, इस तरीके के horn है काफ़ी ज़्यादा एक चुपती सी नॉइस आती है इनकी, आवाज़ होती है इनकी। तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, जो आप इसकी जो आउटर वे प्लेट देख रहे हैं ना, इसको क्या करें, अगर आप बाहर की तरफ थोड़ा सा मोड़ लेना तो इसकी आवाज़ कानों में चुभने वाली नहीं होगी। मैं भी यही करता हूँ, मैंने इसमें करा भी। आपको इस तरीके से एक प्लायर लेना है, छोटा प्लायर है तो और अच्छा, और इसकी जो प्लेट है इसको बाहर की तरफ मोड़ लेना है। बाहर की तरफ आप इसकी प्लेट मोड़ेंगे और साथ ही इसके जो पीछे एडजस्टर स्क्रू होता है उसको टाइट कर लेंगे, इसकी आवाज़ बहुत अच्छी बन जाएगी। आप फिर इसे बजाएंगे ना तो ये कानों में चुभने वाली नहीं होगी, नहीं तो काफ़ी पतली आवाज़ होती है इसके, कानों में चुभती है तो इसलिए थोड़ा अच्छी सी भी नहीं लगती। लेकिन अगर इस तरीके से इसको थोड़ा सा प्लेट को बाहर की तरफ आप कर लेंगे तो इसकी आवाज़ काफ़ी अच्छी बन जाएगी। तो ये ये सब था relay कैसे यूज़ करते हैं, relay यूज़ करने के एडवांटेज क्या। और एक चीज़ और है, देखिए अगर आप इसमें एक एक्स्ट्रा horn नहीं भी लगाते ना, इस horn के साथ भी relay यूज़ करते हैं तो भी इसमें आपका फ़ायदा है। बताऊँ क्या, देखिए जब कभी स्कूटियों में क्या होता है, जब हम horn बजाते हैं और उसके साथ indicator देते हैं ना, तो जो बैटरी की जो पावर होती है ना वो डिवाइड हो जाती है। तो ऐसे में क्या होता है, जो horn होता है उसकी आवाज़ भी indicator के साथ जैसे जैसे जिस फ्लो में indicator चल रहा होता है ना उसी फ्लो में horn भी बजता है, आपने नोटिस किया होगा। तो इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए भी अगर scooty के सिंगल horn में भी relay का यूज़ कर लेते हैं तो वो जो चीज़ है ना, जो करंट डिवाइड हो जा रहा है बैटरी का करंट, जब आप अदर एक्सेसरी यूज़ करते हैं तो वो चीज़ बचा लेगा। अगर इसके लिए करना चाहें तो वैसे relay यूज़ करना अच्छी चीज़ होती है। कुछ भी आफ्टर मार्केट आप लगा रहे हैं उसमें हमेशा relay यूज़ कीजिए, बिना relay के कुछ नहीं कीजिए। अब जैसे मैंने आपको बोला, आपकी गाड़ी की, चाहे गाड़ी scooty हो, चाहे बाइक हो, चाहे कार हो, उसकी स्टॉक वायरिंग पे कुछ भी ऐसा लोड ना डालें जो उसकी वायरिंग को नुकसान पहुंचाए। तो इसीलिए relay का यूज़ किया जाता है। I hope आपको पसंद आया होगा Video. मिलते हैं नेक्स्ट Video में ऐसे किसी टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।